आज हम पढ़ेंगे comparison of two kingdom system and five kingdom system के बारे में। तो अगर हम बात करें किंगडम की कि किंगडम का क्या मतलब होता है, तो किंगडम टेक्सोनॉमी की फील्ड में सेकंड हाईएस्ट टेक्सोनॉमिक रैंक है। टेक्सोनॉमी की फील्ड Biology की कौन सी फील्ड होती है? टेक्सोनॉमी की फील्ड में लिविंग ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई किया जाता है, यानी उनको मुख्तलिफ ग्रुप्स में रखा जाता है सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस की वजह से। तो अगर हम बात करें किंगडम की, तो टेक्सोनॉमी में सबसे हाईएस्ट रैंक जो होता है वो होता है डोमेन का। उसके बाद जो रैंक है वो है, उसको कहा जाता है किंगडम। तो आज की वीडियो में हमने देखना है कि Two Kingdom System और Five Kingdom System के दरमियान क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं और क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। तो अगर हम बात करें Two Kingdom System की और Five Kingdom System की, तो इब्तदाई तौर पे जब क्लासिफिकेशंस की गई थी, ऑर्गेनिजम्स को किंगडम्स में, डोमेन्स में तकसीम किया गया था, तो ये जो किंगडम सिस्टम्स हैं ये इब्तदाई तौर पे थे। तो Two Kingdom System जैसे कि नाम से जाहिर है कि तमाम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम्स में तकसीम किया गया। और Five Kingdom System जैसे कि नाम से जाहिर है कि तमाम जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे जैसे कि प्लांट्स, एनिमल्स, फंजाई, बैक्टीरिया वगैरह, तो उनको पांच किंगडम्स में तकसीम किया गया। तो आज की वीडियो में हम इन दोनों किंगडम सिस्टम्स के दरमियान वन बाय वन करके कंपैरिजन्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन साइंटिस्ट्स की जिन्होंने इन किंगडम सिस्टम्स को प्रपोज किया। तो अगर हम बात करें Two Kingdom System की, तो Two Kingdom System को प्रपोज किया गया 1735 में, और इसको प्रपोज करने वाले जो साइंटिस्ट थे, जो टेक्सोनोमिस्ट थे, उनका नाम था कैरोलस लीनियस। जबकि अगर हम बात करें Five Kingdom System की, तो इसको प्रपोज करने वाले, यानी ये जो किंगडम सिस्टम है इसको किसने पेश किया था? इसको पेश किया था रॉबर्ट एच वाइटेकर ने 1969 में। तो इसका मतलब है कि ये दोनों जो किंगडम सिस्टम है वो डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने प्रपोज किए थे। एक और कंपैरिजन देख लेते हैं। तो Two Kingdom System में जो किंगडम्स शामिल थी उनका नाम था किंगडम एनिमेलिया, जिसमें कि तमाम एनिमल्स को रखा गया, और जो दूसरी किंगडम थी उसका नाम था किंगडम प्लांटी, जिसमें कि तमाम किस्म के प्लांट्स को रखा गया। जबकि अगर हम Five Kingdom System की बात करें तो Five Kingdom System Two Kingdom System के मुकाबले में बड़ा था। इसमें तमाम जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे उनको पांच किंगडम्स में रखा गया। वो पांच किंगडम्स कौन सी थी? किंगडम एनिमेलिया थी जिसमें कि एनिमल्स शामिल थे, किंगडम प्लांटी थी जिसमें कि प्लांट्स को रखा गया, किंगडम फंजाई जिसमें कि फंजाई की सारी स्पीशीज को रखा गया, किंगडम प्रोटिस्टा जिसमें कि अमीबा और पैरामीशियम वगैरह जैसे छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को रखा गया। इसके अलावा किंगडम मोनेरा जिसमें कि बैक्टीरिया शामिल थे। जैसे कि अगर हम इस डायग्राम में देखें तो यहाँ पे क्लियर कट नजर आ रहा है कि कितना डिफरेंस है इन दोनों सिस्टम्स में। ये बिल्कुल बेसिक सिस्टम था जिसमें कि तमाम लिविंग ऑर्गेनिजम्स को सिंपली प्लांटी किंगडम में रखा गया और एनिमेलिया किंगडम में रखा गया, जबकि Five Kingdom System इसके मुकाबले में बड़ा किंगडम सिस्टम था जिसमें कि प्लांट्स को रखा गया अलग किंगडम में, एनिमल्स को रखा गया अलग किंगडम में, फंजाई को अलग किया गया और उसको अलग किंगडम में रखा गया। इसके अलावा प्रोटिस्ट्स में छोटे छोटे यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स दोनों शामिल थे, जैसे कि अमीबा है और पैरामीशियम वगैरह है। इसके अलावा फिफ्थ किंगडम कौन सी थी? किंगडम मोनेरा, जिसमें के बैक्टीरिया वगैरह शामिल थे। अब अगर हम एक और कंपैरिजन देखें तो वो ये है कि Two Kingdom System of classification जो है वो किस बेस पे प्रपोज किया गया, वो बेस थी या वो कैरेक्टरिस्टिक्स थे न्यूट्रिशन और लोकोमोशन। लोकोमोशन यानी कि जो एनिमल्स हैं वो मोबाइल हैं या इमोबाइल है, यानी मूव कर सकते हैं कि मूव नहीं कर सकते। जैसे कि अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स क्या हैं? मोबाइल ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी मूव कर सकते हैं, जबकि प्लांट्स क्या हैं? इमोबाइल, यानी मूव नहीं कर सकते। और न्यूट्रिशन की बात करें तो ग़िज़ाइयत के जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो अपना न्यूट्रिशन कैसे हासिल करते हैं, यानी कि खुद प्रिपेयर करते हैं या दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड करते हैं। तो इस तरह से न्यूट्रिशन और लोकोमोशन की बेस पे Two Kingdom System की बुनियाद रखी गई। जबकि अगर हम बात करें Five Kingdom System की तो Five Kingdom System में ज़्यादा सारे कैरेक्टरिस्टिक या खसूसियात को देखा गया जिसकी बेस पे ऑर्गेनिजम्स को फाइव किंगडम्स में तकसीम किया गया। तो किस बेस पे Five Kingdom System को रखा गया, वो कौन कौन सी खसूसियात या कैरेक्टरिस्टिक्स थी? वो थी मोड ऑफ न्यूट्रिशन, यानी कैसे ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो जिंदा रहने के लिए अपना फूड हासिल करते हैं। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक था सेल स्ट्रक्चर, यानी ऑर्गेनिजम्स के जो सेल की बनावट है वो कैसी है। इसके अलावा फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप्स, फाइलोजनी कहते हैं एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स को, यानी ऑर्गेनिजम्स में कैसे चेंजेस आते गए from one generation to another generation, तो इसको कहते हैं एवोल्यूशनरी या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप्स। इसके अलावा एक और कैरेक्टरिस्टिक था जिसको देखा गया Five Kingdom System को प्रपोज करते वक्त, वो कौन सा कैरेक्टरिस्टिक था? रिप्रोडक्शन का, कि ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं। तो इस तरह से ये एक और कंपैरिजन है जो कि Two Kingdom System और Five Kingdom System क्लासिफिकेशन में पाया गया। एक और कंपैरिजन की बात करें जो कि हमें टू किंगडम और फाइव किंगडम में मिलता है, वो ये है कि Two Kingdom System में यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स को डिस्टिंग्विश किए बगैर या फर्क किए बगैर एक ही ग्रुप में रखा गया। फॉर एग्जाम्पल क्लेमिडोमोनास जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं उनको और स्पायरोगायरा जो कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं उनको एक ही ग्रुप में रखा गया जिसका नाम था एलजी। जैसे कि अगर हम इन डायग्राम्स में देखें तो यहाँ पे हमें क्लेमिडोमोनास की स्पीशी नजर आ रही है जो कि क्या है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, और स्पायरोगायरा क्या है, मल्टीसेलुलर। अगर हम इस डायग्राम में देखें तो ये क्या है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं। तो इसका मतलब है कि ये ऑर्गेनिज्म और ये ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, लेकिन Two Kingdom System में इनको इकट्ठा एल्जी में रखा गया। जबकि अगर इसके मुकाबले में हम बात करें Five Kingdom System की, तो Five Kingdom System में यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स को अलहदा अलहदा रखा गया, सेपरेट ग्रुप्स में रखा गया। तो इस तरह से ये एक और कंपैरिजन है जब जो हमें टू किंगडम और Five Kingdom System में देखने को मिलता है। एक और कंपैरिजन अगर हम करें टू किंगडम और Five Kingdom System में, तो वो क्या है? वो ये है कि कि Two Kingdom System में फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स जैसे कि ग्रीन एल्जी और प्लांट जो कि फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं उनको, और नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म जैसे कि फंजाई, इनको एक ही साथ एक ही किंगडम में रखा गया। जबकि Five Kingdom System में ऐसा नहीं था। Five Kingdom System में नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स यानी फंजाई को अलग किंगडम किंगडम फंजाई में रखा गया। जैसे कि वीडियो के स्टार्ट में हमने डायग्राम्स की मदद से दोनों किंगडम सिस्टम को देखा था, तो अगर हम यहाँ पे देखें Two Kingdom System में फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स को एक ही किंगडम में रखा गया, जबकि Five Kingdom System में नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स यानी कि फंजाई को फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स यानी कि प्लांट से अलग किंगडम में रखा गया। तो इन कंपैरिजन्स को मद्देनजर रखते हुए ये कहा जा सकता है कि Five Kingdom System Two Kingdom System के मुकाबले में बेटर सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन था। तो इस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में भी काफ़ी सारी डीमेरिट्स थे, जिसके बाद क्लासिफिकेशन सिस्टम को मजीद कैरेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पे तब्दीलियां की गई, ज़्यादा इससे भी ज़्यादा किंगडम्स डिस्कवर हुए। अगर हम इन दोनों किंगडम का आपस में कंपैरिजन करें तो Five Kingdom System Two Kingdom System के मुकाबले में बेटर था। तो आज हमने पढ़ा comparison of Two Kingdom System and Five Kingdom System के बारे में।